रायसेन जिले के महुआ खेड़ा कला गांव में किसान की लाश नाले में मिलने से सनसनी फैल गई है। वहीं मृतक के परिजनों ने जमीनी विवाद में हत्या की आशंका जताई है। पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। किसान के संदिग्ध मौत का मामला बेगमगंज क्षेत्र के ग्राम खेड़ा कला का है, जहां साठ वर्षीय किसान मौजीलाल लोधी अपने खेत पर गए हुए थे। जब वहां शाम तक घर नहीं लौटे तो परिजनों ने ढूंढना शुरू कर दिया और जब कहीं कोई पता नहीं चला तो चौकीदार को सूचना दी गई, जिसके बाद शव को नाले से बरामद किया है। शरीर पर चोट के निशान के चलते हत्या की आशंका जताई जा रही। फिलहाल पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है।
लोधी, चंद क्रिस लोधी।
क्या नाम है आपका? क्या हो गया था?
सर तीन दिन से लड़ाई हो रही थी हमारे चाचा के और पिताजी के बीच। तो उस शाम को हम बेगमगंज आए, बेगमगंज से जाकर घर पहुँचे। घर जाकर पापा कह रहे कि हम खेत पे जा रहे हैं। खेत पे से जब शाम हो गई घर वापस नहीं आए, सो हम लोगों ने ढूंढना चालू कर दिए। बे आस पड़ोस में कहीं उधर बैठे नहीं मिले। फिर हमने चौकीदार को फ़ोन लगाया, चौकीदार को फ़ोन लगाया। इतने में हमारे चाचा का लड़का आया और बोला कि मैंने तुम्हारे बाप को मार दिया, मा, मार दिया, उठा ले आओ। इसके बाद में चौकीदार आ गया, हम और साथ में गए, सो नाले में पड़े मिले।
कैसे हत्या की?
सिर में चोट लगने,
कुल्हाड़ी से करी शायद, कुल्हाड़ी भी पड़ी है ना वहाँ पे तो।
हाँ कुल्हाड़ी भी डरी है, सिर में यहाँ पे मारी।
कौन से गांव में?
महुआ खेड़ा कला।
है।
आ, एक मौजीलाल पिता तुलाराम लोधी जो पैंसठ पैंसठ वर्ष के मवा खेड़ा कला के हैं, उनकी उनका जो शव है मृत हालत में उनकी खेत के पड़ो बाजू में एक नाली है, वहाँ पर मिला है। तो उसके उसके बेटे ने आज नाइट में शाम को सुबह सुबह चार बजे सूचना दी है। तो उसकी मर्ग पंजीबद्ध करके उसको जांच में लिया है और जांच उसकी जारी है। और जो डेड बॉडी का पी एम करवा चुके हैं और पी एम करवाने के बाद डेड बॉडी को उनको सुपुर्द कर दी परिजनों को।
कब की घटना है सर?
ये ये घटना है आज की नाइट की घटना है ये। और जैसा कि सूचनाकर्ता ने बताया कि जो है उसके पिताजी जो है सुबह छः बजे निकले थे, मतलब कल शाम को छः बजे जो है वो घर से निकले थे और जब रात को नौ बजे तक वापस नहीं आए तो फिर वो ढूंढने लगे और ढूंढने के बाद जब जब उनकी डेड बॉडी मिली तो थोड़े सा उसमें आए और थाने में उन्होंने सूचना दी।
रायसेन से उवैस खान की रिपोर्ट।